हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Cricket Pod में। तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे, वर्ल्ड कप का मैच नंबर सिक्स कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा न्यूजीलैंड और नीदरलैंड के बीच में। और पिछले मैच की जो मैंने वीडियो बनाई थी ना, वो भी नीदरलैंड वाले मैच की ही थी। उस मैच में मैंने कैप्टन बास डी लीडे को बनाया था। क्या आज के मैच में वो कैप्टन लायक है या हमें न्यूजीलैंड की तरफ से किसी प्लेयर को कैप्टन देना, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं इसी वीडियो में दूंगा, आप वीडियो को ध्यान से देखना। पिछली बार पिछली बार जब हिंदू मतलब नीदरलैंड का मैच था तो उसमें ना बहुत सारे लोग बास डी लीडे को कैप्टन नहीं लाए थे और हमने उसको कैप्टन दिया, बल्कि वाइस कैप्टन ने भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया था। और और पिछला मैच जो हमने न्यूजीलैंड का खेला था उसमें हमने ग्लेन फिलिप्स को लिया, जिसको जनता लेकर ही नहीं आई, बल्कि उसने दो विकेट निकाले। अगर बैटिंग भी आती तब भी रन बनाता। और हमने टॉम लाथम को भी लिया, जिसने विकेट कीपिंग से ही बत्तीस पॉइंट दिए थे। क्या आज उन्हीं प्लेयर्स को फिर से दोबारा लेना चाहिए, वो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, वो भी प्लेयर का स्टैट्स को दिखाते हुए। ओके, आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए सबसे पहले हम इस मैच की पिच रिपोर्ट को जान लेते हैं। तो दोस्त बात करें पिच रिपोर्ट के बारे में, तो ये मैच खेला जाएगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में। और यहाँ की जो पिच होती है ना, वो बॉलर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। कैसे बॉलर्स के लिए? फास्ट बॉलर्स के लिए। यहाँ पर स्विंग ज़्यादा होती है और यहाँ पर सेकंड इनिंग में कहीं ना कहीं स्पिनर का रोल भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन रन किस तरह का बल्लेबाज बनाते हैं, टेक्निकल बनाते हैं या हिट एंड मिस टाइप बनाते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ओके, और याद रहे आज के मैच में हमें कैप्टन वाइस कैप्टन पिच के अकॉर्डिंग देने हैं। पिच क्या कह रही है वो चीज़ आप यहाँ देख लो। ओके, लेकिन इस वेन्यू पर जो मैच खेले गए हैं उनके बारे में मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इस वेन्यू पर लास्ट तीन मैच खेले गए हैं और रिसेंट के तीन मैचेस हैं। जो पिछला मैच खेला गया था इसी वर्ल्ड कप में खेला गया था पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच में, और उस मैच में पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ छियासी रन बनाए, लेकिन दस विकेट गिर गए थे। और नीदरलैंड में बाद में चेज किया, लेकिन चेज नहीं हो पाया, लेकिन नीदरलैंड के भी दस विकेट गिर गए थे। तो यहाँ पर टोटल विकेट इस मैच में बीस गिरे, जिनमें से तेरह फास्ट ने निकाले और छः स्पिनर्स ने, और एक रन आउट भी हुआ। तो क्या देखने को मिला कि यहाँ पर फास्ट का दबदबा काफ़ी ज़्यादा है और स्पिनर सेकंड इनिंग में जो इंपॉर्टेंट स्पिनर होते हैं जैसे मिचेल सैंटनर है या बेहतर हैं, वो विकेट निकाल लेते हैं। ओके, लेकिन फास्ट का दबदबा रहता है। लेकिन आज के मैच में क्या देखने को मिलेगा वो ऑफिशियली जो पिच रिपोर्ट रहेगी वो मैं आपको Telegram Channel पर अपडेट कर दूंगा। लेकिन ये भी ऑफिशियली है क्योंकि पिछला ही मैच खेला गया था। उससे पिछला मैच 18 जनवरी 2023 को इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में इसी वेन्यू पर खेला गया था। इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ उनचास रन का टारगेट रखा, मतलब अच्छे खासे रन बनते हैं इस पिच पे, लेकिन न्यूजीलैंड उस मैच को चेज नहीं कर पाई। दस, दस विकेट गिर गए थे न्यूजीलैंड के भी।
और तीन सौ सैंतीस रन बनाए। टोटल विकेट उस मैच में 18 गिरे, जिनमें से 15 विकेट फास्ट के लिए मिले और दो स्पिनर्स के लिए। आप देख सकते हो इंडिया के पास काफ़ी बेहतरीन स्पिनर है, लेकिन उन्होंने विकेट नहीं निकाले, बल्कि विकेट गए फास्ट के लिए और जिनमें से एक रन आउट भी हुआ। तो यहाँ से क्लियर पता चलता है कि फास्ट विकेट है, ओके, और रन भी अच्छे खासे बनते हैं। बात करें 2019 में इसी वेन्यू पर जो मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में, ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी की 336 रन बनाई और इंडिया उस मैच को आराम से चेज कर गई, 240 रन बनाए। लेकिन विकेट देखो, 11 विकेट उस मैच में गिरे, छः फास्ट ने पाँच स्पिनर्स ने निकाले। और उस टाइम पर जो पिच पर मैच हुआ था ना, उस टाइम पर पहले भी हो चुका था मैच, तभी आपको स्पिनर का रोल देखने मिला, वरना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं देखने मिलता। वैसे भी ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के पास काफ़ी बेहतरीन स्पिनर एडम जंपा है और, और इंडिया के पास तो आपको पता है कुलदीप यादव है और रविंद्र जडेजा, तो ऑब्वियसली अपनी पिचेस पे वो विकेट निकाल लेते हैं। तो कहना का तात्पर्य सीधा सा है कि यहाँ पर जो विकेट है आज के मैच में दोनों टीम्स के लिए फास्ट के लिए काफ़ी मदद करेगी और रन बनाना भी बैट्समैन के लिए काफ़ी इजी होता है। लेकिन याद रहे इस मैच में भी आपको कहीं ना कहीं दोनों टीम की तरफ से विकेट गिरते नजर आएंगे। भले ही पिछला मैच इंग्लैंड के सामने न्यूजीलैंड ने आठ विकेट से मैच को जीत लिया हो, दो ही विकेट गिरे हो, लेकिन आज ऐसा नहीं होगा, हर बार ऐसा नहीं होगा, ये चीज़ आपको याद रहे। ओके, नीदरलैंड भी कोई हल्की टीम नहीं है, अपनी बॉलिंग और बैटिंग के लिए अच्छा जाना जाती है, क्योंकि वर्ल्ड कप क्वालिफाई से लेकर अब तक इसने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया और वही प्लेयर्स कंसिस्टेंट रन बनाते हैं जिन्होंने क्वालिफाई कराया इनको। ओके, तो चलिए अब हम पहले दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप को देख लेते हैं और बैटिंग ऑर्डर के साथ। तो सबसे पहले हम न्यूजीलैंड की पॉसिबल लाइनअप देखेंगे। तो न्यूजीलैंड की पॉसिबल लाइनअप कुछ इस प्रकार देखने मिलेगी। इस लाइनअप में एक दो चेंजेस हो जाएंगे, जैसे ही होंगे तो मैं Telegram Channel पर अपडेट कर दूंगा। आपको ओपनिंग में देखने मिलेंगे डिवॉन कॉनवे और विलियम। पिछले मैच में विलियम ने डक पर आउट हुआ, लेकिन डिवॉन कॉनवे ने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया और दस बल्कि एक सौ बावन रन बनाए। आप देख सकते हो वनडे वर्ल्ड कप में एक सौ बावन रन, मतलब ऑन कॉन्फिडेंस लेवल आज के मैच में भी काफ़ी हाई रहेगा। अगर ज़्यादा रन नहीं बनाएगा तो कम से कम बीस पच्चीस रन तो बना के जाएगा ही जाएगा। विलियम से मैं पहले भी भरोसा नहीं करता था और आज के मैच में भी नहीं करूँगा। अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी करती है तब आप उम्मीद कर सकते हो, क्योंकि ये ना फास्ट मतलब स्टार्टिंग में रन बना लेता है और हमने देखा है ये जो फास्ट के लिए मदद करती है जो पिच, उन पिचेस पर ही इनका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, जो मैंने पिछला रिकॉर्ड देखा। ओके, रचिन रविंद्र ने पिछला मैच में ही एक तेईस रन बनाए, बल्कि एक विकेट भी निकाला। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हो बॉलिंग भी करता है और फर्स्ट डाउन बैटिंग भी करता है, तो बेहतरीन ऑप्शन है, आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। डेरी मिचेल ने पिछले मैच में ओवर तो किया था लेकिन बैटिंग नहीं आई, क्योंकि ये ये टीम नौ विकेट से मैच को जीत गई थी, लेकिन विकेट लेस रहा। ओके, बाकी आप हर एक प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर यहाँ पर चेक कर सकते हो, कौन पर कौन सा बल्लेबाज किस नंबर पर बैटिंग करना आता है और कितना ओवर करता है, ये चीज़ बताऊंगा, लेकिन बॉलिंग कौन कौन करता है तो यहाँ पर मैंने हर चीज़ मेंशन की है। ओके, तो देखो दोस्त यही लाइनअप रही ना, तो लाइनअप के अनुसार सीधी सी बात है कॉनवे को तो आज की मैच में भी लेकर चलेंगे, चाहे भले वो डक पर आउट होगा लेकिन डक पर नहीं होगा, कम से कम पच्चीस प्लस तो रन बनाएगा ही बनाएगा, जिससे पॉइंट काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। मेरे हिसाब से पैंतीस चालीस पॉइंट तो आज के मैच में भी दे जाएगा, बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं देंगे, भले ही हमारा ओपोनेंट उसको कैप्टन लेकर आए, लेकिन लॉजिकली देखेंगे तो कैप्टन नहीं देंगे। ओके, रचिन रविंद्रा को भी लेके चलेंगे क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है, और यहाँ से डेरी मिचेल को भी लेके चलेंगे क्योंकि बैट, बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है। टॉम लाथम को भाई ले लेना, पिछला मैच में मैंने लिया था अपनी टीम में बत्तीस पॉइंट दिए थे। मानता हूँ इसकी बैटिंग नहीं आई, लेकिन बैटिंग जैसे ही आएगी ना ये रन बनाएगा ही बनाएगा, ये चीज़ आपको याद रहे। ग्लेन फिलिप्स से पिछले मैच में दो विकेट निकाले, लेकिन क्यों? क्योंकि इंग्लैंड के पास काफ़ी लेफ्ट हैंड बैट्समैन थे और मुझे पता था कि ये बॉलिंग करेगा, तब ये इसने दो विकेट निकाले, चार ओवर, तीन चार ओवर ही किए थे, लेकिन दो विकेट निकाल लिए। लेकिन ये ऐसा प्लेयर है जो बॉलिंग से भी पॉइंट दे जाता, बैटिंग से, बैटिंग आने पर तो रन बनाएगा ही बनाएगा, प्लस में फील्डिंग बहुत शानदार है इसकी। ओके, मार्क चैपमैन है, विकेट मतलब पिछले मैच में ओवर नहीं किया, लेकिन जेम्स नीशम है, पूरे डेथ में भी ओवर किए थे लेकिन विकेट लेस रहा। लेकिन आज के मैच में विकेट लेगा नहीं लेगा? लेगा, भले ही सिलेक्शन कम हो लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है। मिचेल सेंटनर है भाई, ऐसे वेन्यू पर आज के मैच में हम ड्रॉप कर सकते हैं। वैसे तो विकेट एक तो निकाल लेगा, एक विकेट के लिए तो हम नहीं लेंगे। अगर मुझे लगा कि ये दो मैच दो विकेट निकाल सकता तब इनको ले सकता। मानता हूँ बैटिंग अच्छा कर लेता, लेकिन यहाँ तक बैटिंग आना थोड़ा मुश्किल है इसकी। ओके, मैट हेनरी है, काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है। ट्रेंट बोल्ट है, इस टीम की तरफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है बॉलिंग सेक्शन से, तो इनको भी लेकर चलेंगे। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है कौन सी, नीदरलैंड, उसकी पॉसिबल लाइनअप क्या है, तो चलिए देखते हैं। नीदरलैंड की पॉसिबल लाइनअप आपको इस प्रकार देखने मिलेगी। यही लाइनअप रही तो किस किस को लेना, देखो विक्रमजीत सिंह ने पिछले मैच में पाकिस्तान के सामने 52 रन बनाए और इसका जो रिसेंट फॉर्म है ना वो काफ़ी शानदार है ओडीआई में, तो आप इनको हल्के मत लेना। आप ये मत सोचना कि न्यूजीलैंड के सामने ये नहीं टिक पाएगा। जब पाकिस्तान जैसे बॉलिंग अटैक टीम के सामने ये रुक सकता है तो ऑब्वियसली न्यूजीलैंड के सामने भी अच्छा कर सकता है। ओके, मैक्स ओडोड है इस टीम की तरफ से एज ओपनर करता नजर, मैं इससे ज़्यादा भरोसा करता नहीं। वैसे भी ये लंबी पारी खेलते नहीं, जब भी लंबी पारी खेलता है ना वो छोटी टीम के सामने खेलता है, जितना मैंने इसका रिकॉर्ड देखा, तो इसलिए आज भी नहीं लूँगा। कॉलिन एकरमान इस टीम के लिए फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा और, और आपको ना कंप्लीट ओवर भी करता नजर आएगा, प्लस में बॉलिंग भी करते नजर आएगा और पिछले मैच में दो विकेट भी निकाली थी, तो ऐसे प्लेयर्स हम उम्मीद कर सकते हैं। बास डी लीड है भैया, इसके बारे में जितना बोला जाए ना उतना कम है। रन भी बनाता है बंदा, विकेट भी लेता है और अपने खाते के कंप्लीट दस ओवर करता है। और आपको बता दूं फास्ट बॉलर है तो फास्ट विकेट है। ओके, ये चीज़ आपको याद रहे। फिर यहाँ से तेजा को मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा। स्कॉट एडवर्ड्स इस टीम का कैप्टन है, वैसे मुझे लगता नहीं कि ये टीम ज़्यादा विकेट न्यूजीलैंड के गिरा पाएगी, तो विकेट के पीछे से भी ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा। अगर हाँ बैटिंग आ जाती है तो बीस पच्चीस रन बना सकता है। ओके, साकिब जुल्फिकार है एज ए ऑलराउंडर भूमिका निभाएगा, लेकिन मैं इससे भी उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। वर्ल्ड मतलब आर डी मरवे है, मैं इनसे भी ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। अगर निकालेगा तो एक विकेट निकाल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। ओके, लॉन्ग वन बीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रन भी देखो सीधी सी बात है, नीदरलैंड की बैटिंग में सब प्लेयर्स का जाएगा आज के मैच में, तो लॉन्ग वन बींग को इसलिए लेंगे क्योंकि बैटिंग अच्छा कर लेता, विकेट भी ले लेता। आर्यन दत्त को नहीं लेंगे, बल्कि पी वन मीकर ने जो कि रन तो नहीं बनाएगा बल्कि ये विकेट निकाल कर आज के मैच में भी दे सकता है। पिछले मैच में एक विकेट निकाली थी, लेकिन आज के मैच में भी एक विकेट निकाल सकता है। तो एक विकेट वन डे में कोई मायने नहीं रखती फैंटेसी के अनुसार। ओके, ये चीज़ याद रहे। तो इसलिए मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर इस टीम की तरफ से Colin Ackermann, Bas de Leede और इस टीम की तरफ से लॉन्ग वान बीक, ये तीन तो कंफर्म हो चुके। बल्कि मैं अपनी टीम में विक्रमजीत सिंह को भी लेकर चलूँगा, जिसका रीसेंट फॉर्म ओडीआई में काफ़ी मजबूत है, तो मेरे हिसाब से ये आज भी अच्छा करेगा। और यही वो प्लेयर्स है जो इस टीम को यहाँ तक लेकर आए हैं। तो मेरा मानना तो दोस्त ये है कि आप इन्हें भी लेकर चले। अगर आपको पांचों प्लेयर लेना तो यहाँ से पीवान मीकर्न को ले सकते हो, जो कि बॉलिंग अटैक से काफ़ी जाना जाता है। ओके, बाकी हर एक प्लेयर्स आपके सामने यहाँ पर है। तो दोस्त अब मैंने आपको दोनों टीम की पॉसिबल लाइन अप दिखा, सॉरी दोनों टीम का रीसेंट फॉर्म दिखा लेता हूँ, और रीसेंट फॉर्म के अनुसार आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो ओडीआई में कौन सा प्लेयर किस तरह से परफॉर्मेंस करते हुए आया है। तो चलिए सबसे पहले हम न्यूजीलैंड की रीसेंट फॉर्म को देखते हैं। न्यूजीलैंड की तरफ से डिवॉन कॉनवे आप देख सकते हो left hand batsman plus wicket keeping भी कर सकता है। पिछले मैच में एक सौ बावन रन बनाए थे, उससे पिछले मैच में सात रन, उससे पिछले में नौ रन, उससे पिछले में चौदह, उससे पिछले मैच में एक सौ ग्यारह रन। अगर बनाता है तो सीधा हैंड रन बनाता, नहीं बनाता तो भाई ये अंडर बीस कर आउट हो जाता है। ओके, विलियम का देख सकते हो आप यहाँ से recent form, William right hand batsman है। पिछले मैच में डक पर आउट हुआ, लेकिन उससे पिछले मैच में काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी ओडीआई में। उससे पिछले मैच में फिर डक पर आउट हुआ, फिर यहाँ से अट्ठावन, फिर यहाँ से चौबीस। तो उम्मीद कर सकते हो रन बना सकता है। वैसे भी दूसरी टीम थोड़ी सी वीक ज़रूर है, लेकिन शानदार स्टार्ट कर सकता है। अगर ये टीम पहले बैटिंग करती है तब इनको मैं भी सजेस्ट करूँगा। ओके, रचिन रविंद्रा है, पिछले मैच में काफ़ी लंबी इनिंग खेली इसने, left hand sorry right hand batsman और ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग भी कर लेता है। पिछला मैच में 123 रन की पारी खेली और उससे पिछले आप देख सकते हो इसने एक और इनिंग खेली है पिछले पाँच मैचेस में से इकसठ रन की, और उससे पिछले तीन मैचेस में ये आप मान सकते हो कि दस ही रन बना पाया। डेरी मिचेल है जो कि इस टीम के लिए कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस करने वाला प्लेयर्स है। आपको पिछला मैच में बैटिंग भले ही ना आई हो, लेकिन उससे पिछले मैच में कंडीशन ऐसी थी कि इसको खेलना तेज़ था, तो ये चार रन आउट हो गए। उससे पिछले मैच में आप देख सत्रह, उस सत्तावन, फिर एक सौ अठारह, मतलब ये कंसिस्टेंट बैटिंग करने वाले प्लेयर्स है जो हर मैच में फिफ्टी प्लस रन बना ही देता है। टॉम लाथम का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, सच बता रहा हूँ, मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। ये मानता हूँ कि इसकी बैटिंग नहीं आई पिछले मैच में, लेकिन ये ना विकेट के पीछे से बहुत अच्छे पॉइंट देता, मतलब दो चार कैचेस पकड़ लेगा और बैटिंग आने पर आपको निराश नहीं करेगा। आप देख सकते हो इसकी तीन मैच में बैटिंग आई है, तीन मैच में एक में तेरह बनाए, एक में उन्नीस बनाए, मान लो तेरह उन्नीस हम मान के चलते हैं एक मैच में उन्नीस रन बनाए इसने। ओके, अगर इसने तीन कैच भी पकड़े होंगे उस मैच में तो भी ये आपको ना फिफ्टी प्लस पॉइंट दे ही जाएगा। तो कहने का मतलब ही बेहतर है। ओके, ग्लेन फिलिप्स है, आपको लेना चाहिए क्योंकि ना बॉलिंग कर लेता है लेफ्ट हैंड के सामने, तो बैटिंग आने पर रन बना देता है। और आज के मैच में इस टीम की कम से कम पाँच विकेट तो गिरने वाली हैं, ये मेरा मानना है, मेरा प्रेडिक्शन है ये मैच मैच में। ओके, तो ग्लेन फिलिप्स को इसलिए लेके चलेंगे। अब यहाँ से मार्क चापमैन का रिकॉर्ड देख सकते हो आप, यहाँ से लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, प्लस में बॉलिंग भी कर लेता है, तैंतालीस रन, छियालीस रन, तेरह रन, एक रन, मतलब इस तरह की इसका बैटिंग है। और जिस नंबर पर इसकी बैटिंग आती है ना, सीधी सी बात है वहाँ पर हिटिंग करना तय होता है। जेम्स नीशम है, पिछला मैच में ये डेथ में बॉलिंग की थी इसने, आई थिंक अड़तालीस या उनचास में ओवर फेंका था, तो इंग्लैंड के सामने। तो आज के मैच में अगर इस तरह इसको बॉलिंग मिलती है तो विकेट भी निकाल सकता है, तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। बाकी हर एक प्लेयर्स का आप इस तरह स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो। ओके, केन विलियमसन खेलेगा तो आप इनको लेना। रिसेंट फॉर्म वनडे में काफ़ी शानदार है, एक मैच में टक आउट हुआ, बल्कि उससे पिछले मैच में हर एक में आप ऑलमोस्ट देख सकते हो इसकी फिफ्टी प्लस रन आए ही आए हैं। ओके, बाकी आप यहाँ पर सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब हम बॉलिंग का रिसेंट फॉर्म देखते हैं कि कौन सा बॉलर न्यूजीलैंड के लिए कंटिन्यू विकेट निकाल रहा है। तो ये तो बैटर की बात हो गई। बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट का रिकॉर्ड देख सकते हो आप, राइट आर्म फास्ट बॉलर, एक विकेट पिछले मैच में, एक विकेट उससे पिछले मैच में, दो विकेट, विकेट लेस, एक मैच खेला नहीं था उससे पिछले मैच पाँच विकेट, मतलब ट्रेंट बोल्ट बोल्ट करता है। ओके, फिर यहाँ से मैट हेनरी आप देखो तो कंटिन्यू विकेट निकालता है और मैं इसको ना हमेशा लेकर चलता हूँ, टी ट्वेंटी में जरूर लेता हूँ और पिछले मैच में भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया तो भाई लेना बनता है। मिचेल सैंटनर आज के मैच में शायद बैटिंग ना आए, एक विकेट इस टीम इस प्लेयर का एवरेज है विकेट निकालने का, और इंडिया के पिचेस में विकेट निकाल लेता है, एक विकेट तो मिल ही जाएगी आज भी, लेकिन ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा मैं इसको। फिर यहाँ से रचिन रविंद्रा है, विकेटलेस रहा है अभी तक, लेकिन राइट आर्म मीडियम कर लेता है बॉलिंग भी और ऑफ टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है, तो इसलिए इनको लेना बनता है। फिर आज जेम्स नीशम का रिकॉर्ड देख सकते हो, पिछले मैच में भले ही फ्लॉप हुआ हो लेकिन उससे पिछले मैचेस में इसका काफ़ी शानदार है। ग्लेन फिलिप्स ने दो विकेट निकाले और ईशन सोडी, फेलेगो, लोक फर्गूसन, टिम साउदी, हर एक प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। रिसेंट फॉर्म टिम साउदी का भी शानदार है, पिछला मैच विकेट लेस रहा लेकिन उससे पिछले मैचेस में दो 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 तीन तीन विकेट इसने हर एक मैच में निकाली है, तो मतलब एक पंत पिक है। आज के मैच में सिलेक्शन भले ही इसका लो हो लेकिन मेरी टीम में रहने वाला है। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो सेकेंड टीम है नीदरलैंड, उस टीम के प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म कैसा है, तो चलिए देखते हैं। पहले हम बैटर से स्टार्ट करते हैं। तो विक्रमजीत सिंह का रिसेंट फॉर्म देखो आप, लेफ्ट हैंड बैट्समैन, कभी कभी ना राइट आर्म बॉलिंग कर लेता है, बावन रन बनाए पिछले मैच में, तेरह रन बनाए, चालीस रन बनाए, एक सौ दस रन बनाए, मतलब अच्छा स्टार्ट देता है टीम के लिए। अब यहाँ से मैक्स ओडोड का देख सकते हो, पाँच रन, उसे पिछले में तैंतीस, बीस, पैंतीस डक आउट हुआ था। इसी तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो। बास डी लीडे का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ मैं आपको, right hand batsman, right arm fast bowler, और इसने पिछले मैच में सड़सठ, उससे पिछले मैच में एक सौ तेईस, उनतालीस, इकतालीस, तैंतीस, मतलब कैप्टन क्यों ना बनाए, क्योंकि पिच भी इसकी क्या अकॉर्डिंग है, आज फास्ट बॉलर के लिए मदद है और मिडल ऑर्डर बैट्समैन रन बना लेते हैं, और ये तो अपनी फॉर्म में है तो इनको तो भैया लेकर चलना ही चलना। ओके, आप यहाँ से साकिब जुल्फिकार का रिकॉर्ड देख सकते हो, क्वालिफाई में काफ़ी अच्छा अच्छा खेला था इसने, दो इनिंग तैंतीस तैंतीस रन की, और उससे पिछला आप हर एक प्लेयर का स्टेट लॉन्ग वन बींग जो रन बना लेता है, विकेट भी निकाल लेता है, तो इसलिए सजेस्ट करता हूँ। और यहाँ से एक प्लेयर और है, हाँ, साइब्रांड एगल, जो कि इस टीम के लिए ना दो मैच खेला है, एक मैच में छिहत्तर रन बनाए और काफ़ी यंग है, जितना मैंने इसका मतलब प्रीवियस मैचेस देखे हैं तो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और यहाँ से वैसले बैरिसी ने भी इस टीम के लिए एक मैच में ग्यारह, सत्तानवे, बावन ऐसे रन बनाए हैं, तो बैटिंग आने पर ये ऑलराउंडर।